आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आफ्टर एम कॉम आपके पास करियर ऑप्शन कौन-कौन से होते हैं, क्योंकि जब भी आप कोई अपनी कह सकते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को कंप्लीट करते हैं तो उसके एग्जैक्ट बाद आपके माइंड में एक ही क्वेश्चन आता है कि अब मुझे इसके बाद क्या करना है, इसके बाद मैं किस करियर ऑप्शन को चूज़ कर सकता हूँ। तो अगर आपने अभी एम कॉम कंप्लीट करी है या इससे पहले आप एम कॉम कर चुके हैं और आप सोच रहे हैं कि इसके बाद आप किस करियर ऑप्शन को चूज़ करें, तो यहाँ पर कुछ करियर ऑप्शंस हैं जो कि मैं एक्सप्लोर करूँगा, बताऊँगा कि उनके अंदर आप किस तरह यूज़ कर सकते हैं आपकी एम कॉम की डिग्री को, इसको किस तरह यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला आपका जो कह सकते हैं आप काम स्टार्ट कर सकते हैं, आपका जो करियर ऑप्शन हो सकता है वो हो सकता है क्या, आपका सेल्फ बिजनेस। कि जब आप बात करते हैं एम कॉम की, एम कॉम मतलब आपने कॉमर्स के फील्ड में डिग्री ली है। जब आपने कॉमर्स के फील्ड में डिग्री ली है तो मतलब आपको किस किस चीज़ की नॉलेज है, आपको आपकी कंट्री के या कह सकते हैं ओवरऑल वर्ल्ड जो बैंकिंग सिस्टम होता है उसकी नॉलेज आपको अच्छे से है कि बैंकिंग सिस्टम किस तरह वर्क करता है। इसके साथ ही साथ आपको किस तरह किसी चीज़ की सेल होती है, किस तरह परचेज होती है, चाहे ये कह सकते हैं आप डोमेस्टिक लेवल पर हो जिसे कि हम नॉर्मल सेल परचेज करते हैं, या फिर ये आपके इंटरनेशनल लेवल पर हो जिसे कि हम एक्सपोर्ट या इंपोर्ट कहते हैं। आपको पास कह सकते हैं जब आप एम कॉम की डिग्री कर लेते हैं तो आपके पास फाइनेंस के रिगार्डिंग कि किस तरह आप अपने फाइनेंस को मैनेज करो, इसके बारे में भी आप कहीं ना कहीं स्किल्स को गेन कर चुके होते हैं ड्यूरिंग द कोर्स. तो आपने देखा आपके पास क्या-क्या है, आपको अपनी कंट्री की बैंकिंग सिस्टम के बारे में पता है कि किस तरह बैंक सिस्टम वर्क करता है, किस तरह लोन देते हैं, किस तरह हमें कह सकते हैं हम बैंक से लोन ले सकते हैं, या कह सकते हैं आप पेमेंट किस तरह लोगे, पेमेंट के कौन-कौन से मेथड होते हैं हमारे पास, लाइक कि आपका लेटर ऑफ क्रेडिट, आप ड्राफ्ट का यूज़ कर सकते हैं, आप चेक का यूज़ कर सकते हैं। मतलब कह सकते हैं एक बेसिक नॉलेज आपके पास आ जाती है रिगार्डिंग टू बिजनेस कि बिजनेस को किस तरह स्टार्ट किया जाए। अब स्टार्टिंग में भी आप सोचोगे कि आप किस तरह के बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं, सिंगल वन मतलब वन पर्सन बिजनेस स्टार्ट करना है आपको, या आपको पार्टनरशिप स्टार्ट करनी है, या फिर आप कह सकते हैं कोई आपकी खुद की फर्म स्टार्ट करना चाहते हैं, आप कोई कॉरपोरेशन स्टार्ट करना चाह रहे हैं, आप कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को स्टार्ट करना चाह रहे हैं। तो मतलब इन सभी के बारे में जब आपने कह सकते हैं तीन साल आपने बी कॉम में दिया होगा और दो साल आपने एम कॉम में दिया होगा, तो कहीं ना कहीं इन पाँच सालों के अंदर आपके पास कंप्लीट नॉलेज आ जाती है किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के बारे में कि आप अपना बिजनेस किस तरह स्टार्ट करें, किस तरह उसका रजिस्ट्रेशन कराएं, किस बिजनेस की क्या-क्या लाइबिलिटीज़ हैं, क्या एडवांटेज हैं।
क्या बेनिफिट है, स्टार्ट करने के बाद किस तरह हम उसको एक्सपेंड कर सकते हैं, फाइनेंस कहाँ कहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। लाइक कि अगर आपके पास फाइनेंस नहीं है तो आप इक्विटी शेयर्स इशू कर सकते हैं, आईपीओ निकाल सकते हैं अपने प्रोडक्ट का। उसके बाद आप देखो कि आप किस तरह आपको मैनेज करना है अपने बिजनेस को, आप लॉजिस्टिक्स क्या होता है, वो किस तरह आपकी एफिशिएंसी को इंक्रीज़ करता है, मार्केटिंग किस तरह करनी है। क्योंकि अगर कोई विदाउट कॉमर्स बैकग्राउंड का पर्सन होगा तो हो सकता है उसके पास एग्जैक्ट नॉलेज ना हो। अगर मैं उसे मैं कहता हूँ कि मार्केटिंग, तो उसका माइंड कहीं ना कहीं सिर्फ एक ही चीज़ से जाता है, वो जाता है सेलिंग ऑफ प्रोडक्ट से। अगर मैं किसी कॉमर्स के स्टूडेंट को कहता हूँ मार्केटिंग, तो उसके माइंड में क्वेश्चन उठता है कि प्रोडक्ट को बनाने से लेकर, मतलब बनाने के लिए जो हम रिसर्च करते हैं वहाँ से लेकर और उस प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक पहुँचाना, उसके बाद की सर्विस तक प्रोवाइड करना, मतलब ये पूरी प्रोसेस मार्केटिंग होती है। तो कॉमर्स के लिए स्टूडेंट के लिए मार्केटिंग एक बहुत वाइड कॉन्सेप्ट है और नॉर्मल पर्सन के लिए मार्केटिंग सिर्फ एक सेलिंग का कॉन्सेप्ट है। तो जब भी आप एम कॉम करते हैं तो आपके पास ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, आपको अच्छे से पता होता है किस तरह आपका बैंक काम करता है, किस तरह सेल परचेज होती है, किस तरह आपके एग्रीमेंट बनते हैं, किस तरह आप इंटरनेशनल बिजनेस के अंदर ऑपरेशंस करते हैं, या किस तरह आपकी डीड्स होती है, कह सकते हैं आपका जो इंश्योरेंस किस तरह आप कराते हैं अपने बिजनेस का, किस तरह अपने आप को सिक्योर करते हैं। तो बेसिकली आपके पास एक कंप्लीट आइडिया डेवलप हो चुका होता है, कंप्लीट नॉलेज होती है रिगार्डिंग टू कि how to start a business, how to run a business, how to maintain a business. तो यहाँ पर आपके लिए पहला ऑप्शन होता है कि आप अपना खुद का वर्क स्टार्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद दूसरा ऑप्शन आता है टीचिंग का। तो टीचिंग कह सकते हैं एक बहुत अच्छा प्रोफेशन है, एक बहुत कह सकते हैं एक अच्छा करियर होता है आपके एम कॉम होल्डर्स डिग्री के स्टूडेंट्स के लिए। तो अगर हम टीचिंग के अंदर बात करें, टीचिंग आपकी दो लेवल पर होती है यहाँ पर। वेट, तो पहली टीचिंग आप ऑप्शन होता है आपके पास कॉलेज लेवल के लिए और दूसरा ऑप्शन होता है आपके पास स्कूल लेवल के लिए। तो अगर आपने कह सकते हैं एम कॉम कर ली है और अगर आपने इसके बाद नेट क्वालिफाई कर लिया है, मतलब नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। नेट क्या होता है, जब आप किसी भी कॉलेज में पढ़ाने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपको, जैसे हम स्कूल्स की बात करते हैं, स्कूल लेवल की बात करते हैं, तो वहाँ पर सी टेट होता है। तो उसी तरह जब आप कॉलेजेस में पढ़ाते हैं तो आपको एक एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। उसके बाद after clear NET you are eligible for a assistant professor या एडहॉक प्रोफेसर इन कॉलेजेस। तो इसको क्लियर करने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं किसी भी कॉलेज के अंदर एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर के टीचर के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए। इसके बाद आपको इंटरव्यू देने होते हैं, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो सकता है किसी भी कॉलेज के अंदर एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर। तो ये भी इसके अंदर भी आपको एक कह सकते हैं काफ़ी हैंडसम सैलरी मिल जाती है। नियरली आपकी जो सैलरी स्टार्टिंग होती है एटी के से आपकी सैलरी स्टार्ट होती है अगर आप किसी भी कॉलेज के अंदर आज के टाइम पे एज अ ज्वाइन करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर। तो ये भी आपके लिए एक अच्छा करियर है कि आप एम कॉम करने के बाद अपना मेन फोकस करें कि आपको एक नेट को क्वालिफाई करना है और आफ्टर क्लियरिंग नेट आप कॉलेजेस में इंटरव्यू देकर अपना सिलेक्शन ले सकते हैं।
ये तो हो गई कॉलेज लेवल की बात कि जब हम कॉलेज के अंदर बात करें एम कॉम के बाद। अब हम बात करते हैं स्कूल लेवल की। अब स्कूल लेवल में भी हमारे पास तीन ऑप्शन होते हैं। पहला होता है पीआरटी, जिस जहाँ पर आप वन टू फिफ्थ क्लास के बच्चों को पढ़ाते हैं। दूसरा होता है टीजीटी, जहाँ पर आप सिक्स टू टेंथ के बच्चों को पढ़ाते हैं। और तीसरा होता है आपका पीजीटी, जिसे कि आप लेक्चरार भी कहते हैं। ये आपकी इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को पढ़ाते हैं। तो अगर आपने कह सकते हैं एमकॉम डिग्री कंप्लीट कर ली है, तो बहुत सारे स्टेट्स हैं जो बिना बीएड के ही एमकॉम डिग्री होल्डर्स को परमिशन देते हैं कि वो पीजीटी के लिए अप्लाई कर सकें, लाइक आपका यूपी और दिल्ली। अगर आप इन दोनों स्टेट्स में देखें तो यहाँ पर जो भी पीजीटी की वैकेंसी निकलती है तो उसमें क्वालिफिकेशन क्या होती है, ओनली ऑन एमकॉम। एमकॉम के बेस पर आप इन दोनों स्टेट्स के अंदर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और एग्ज़ाम दे सकते हैं। और अगर आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाता है तो आपको ज्वाइनिंग भी इजीली मिल जाएगी। ये तो बात हो गई पीजीटी लेवल पर यूपी और दिल्ली के अंदर। इसके साथ ही साथ अगर आप कर लेते हैं बीएड, बीएड क्या एक तरह से कह सकते हैं आपका दो साल का कोर्स होता है रिगार्डिंग टू आपकी टीचिंग। तो अगर आप बीएड कर लेते हैं तो उसके बाद फिर आप किसी भी स्टेट में, मतलब ओवरऑल इंडिया के लिए एलिजिबल हो जाते हैं एज अ पीजीटी टीचर। मतलब इंडिया में कहीं भी पीजीटी कॉमर्स की वैकेंसी निकलती है, like account teacher, business teacher, तो वहाँ पर आप एलिजिबल हो जाते हैं। और इसके बाद आपको डायरेक्टली सिर्फ एग्ज़ाम में बैठना होता है। और इसके साथ ही साथ आज के टाइम पे कह सकते हैं हमारी गवर्नमेंट ने अभी अभी अमेंड किया है अपने रूल्स को, अपने रेगुलेशंस को, अपनी कह सकते हैं क्वालिफिकेशंस रिक्वायरमेंट को। तो कई स्टेट्स में अब पीआरटी के लिए भी आप एलिजिबल हो जाते हैं after completing your BEd. Like कि आपका इस टाइम कह सकते हैं जो केवीएस है, अगर केवीएस की वैकेंसी आती है और आपने बीएड कर रखी है तो आप वहाँ पर एज अ पीजीटी लेक्चरार के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और एज अ पीआरटी टीचर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये होता है आपका स्कूल लेवल। तो मतलब टीचिंग में भी आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं जब आप करना चाहते हैं टीचिंग आफ्टर एमकॉम। अब इसके बाद हम बात करेंगे अकाउंटेंट की। अब अकाउंटेंट होता क्या है? Normally a person who maintain business transaction regarding to business transaction related to cash, या कैश या कह सकते हैं आप बिजनेस। अब कोई भी बिजनेस है, कोई भी स्कूल है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब कोई किसी भी तरह का काम कर रहा है, तो आप ये बताइए अगर कोई पर्सन कोई काम करता है तो उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, मोटिव क्या होता है?
टू अर्न, या एग्जैक्टली कि हर किसी का मोटिव क्या होता है, अर्न करना। अब अर्न करोगे कैसे आप? या तो आप सेल परचेज करोगे, या फिर आपका कह सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग, या फिर आप प्रोडक्शन करोगे, या फिर तीसरा ऑप्शन होता है आपके पास, आप सर्विसेज को रेंडर करोगे, सर्विस प्रोवाइडर। तो अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन, आपकी फर्म, आपका स्कूल, इनमें से कोई भी काम कर रहा है, तो ये तो है नहीं जब कोई एक ऑर्गेनाइजेशन बढ़ता है तो उसके पास ये तो होता नहीं कि सिर्फ दिन की एक ट्रांजेक्शन आती है। उनके पास क्या होता है कि दिन की कह सकते हैं हंड्रेड प्लस ट्रांजेक्शन्स आ जाती हैं। तो उन ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड कर पाना, मेमोराइज कर पाना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होता। तो यहाँ पर अकाउंटेंट का जॉब क्या होता है कि उन सभी ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करना आपकी अकाउंट्स की बुक के अंदर, जिसके बाद कि अगर इन फ्यूचर उस ऑर्गेनाइजेशन को कभी उन रिक्वायर, उन कह सकते हैं एंट्रीज़ की, उन रिकॉर्ड्स की रिक्वायरमेंट हो तो ईजिली उसको अचीव कर सकें, उसको चेक कर सकें। तो हर ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन जैसा आपका चाहे जैसा भी हो, चाहे आप गवर्नमेंट की बात करें, चाहे आप प्राइवेट की बात करें, चाहे आप एडिट की बात करें, चाहे आप स्कूल्स की बात करें, या फिर आप कोई कंपनीज की बात करें, मतलब किसी भी तरह का ऑर्गेनाइजेशन हो, हर ऑर्गेनाइजेशन में अकाउंटेंट की रिक्वायरमेंट होती है। और जब आपने कह सकते हैं बी कॉम करी है, आपने ग्रेजुएशन करी है, मतलब आपने एम कॉम भी करी है, तो कहीं ना कहीं आपको अकाउंट्स के बारे में, फाइनेंस के बारे में एक अच्छी खासी नॉलेज गेन हो चुकी होती है कि किस तरह किसी एंट्री को रिकॉर्ड करना है। अगर हम बैंक से पैसे लेते हैं तो उसको क्रेडिट करेंगे या डेबिट करेंगे। अगर कोई हमसे कोई असेट्स परचेज कर रहा है तो वो हमारे किस अकाउंट में जाएगी, परचेज में जाएगी, सेल्स में जाएगी, प्रॉफिट लॉस में जाएगी, बैलेंस शीट में जाएगी। मतलब आपके पास आपका जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है, लाइक आपकी बैलेंस शीट किस तरह प्रिपेयर होती है आपको इसके बारे में पता होता है, आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट किस तरह प्रिपेयर होता है आपको पता होता है, रिवैल्यूएशन अकाउंट, इसके साथ आपका रियलाइजेशन अकाउंट, मतलब आपके जितने भी अकाउंट होते हैं कह सकते हैं कॉमर्स के अंदर, आपके अकाउंट के अंदर हर तरह के अकाउंट के बारे में, हर तरह की फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन के बारे में आपको एग्जैक्ट आइडिया होता है। तो ये भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन होता है आज के टाइम पर कि आप एज अकाउंटेंट किसी भी फर्म को, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, किसी भी गवर्नमेंट स्कूल को, प्राइवेट स्कूल को, कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं। और टाइम टू टाइम आपकी कह सकते हैं जो प्रमोशन है वो होती रहेगी, क्योंकि ये नहीं कि आप लाइफ टाइम एक अकाउंटेंट ही रहोगे। आप आज एज अकाउंटेंट ज्वाइन कर रहे हैं तो हो साल, हो सकता है चार साल पाँच साल बाद आप सेक्शन ऑफिसर में डेवलप हो जाएं या आपका जो ग्रेड है वो रिवाइज कर दिया जाए। तो ये भी आपके पास एक ऑप्शन होता है जॉब का। और लास्ट है आपका एम एन सीज। एम एन सीज होती क्या है कि नॉर्मली एम एन सीज के अंदर मल्टी वर्क होते हैं, मतलब एक ही एमएनसी के अंदर बहुत सारे काम होते हैं। अब हो सकता है वो मैंने आपकी जो एमएनसीज है उसकी कोई ब्रांच मैन्युफैक्चरिंग भी कर रही हो, हो सकता है कोई प्रोडक्शन भी कर रही हो, कोई ब्रांच सर्विसेज भी रेंडर कर रही हो, कोई सेल्स, परचेज या कोई थर्ड पार्टी वर्क भी कर रही हो। तो एमएनसीज में क्या होती है, बहुत सारी पोस्ट होती हैं। और ये नहीं कि ये सिर्फ कोई एक छोटे लेवल पे कंपनीज होती है, मतलब मल्टीनेशनल, मल्टीनेशनल का मतलब मोर देन वन कंट्री। जब कोई कंपनी है वो एक कंट्री से ज़्यादा कंट्रीज़ में वर्क कर रही है तो कहीं ना कहीं उसका जो कह सकते हैं जो वर्क का एरिया होगा वो भी वाइड होगा, उसका जो कह सकते हैं काम करने का तरीका होगा वो भी बहुत एडवांस होगा, उसमें जो सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, जो वर्क प्रोवाइड करेंगे, उनकी भी कैटेगरी बहुत ज़्यादा होगी। तो जितनी भी एमएनसी होती हैं, अब कोई एमएनसी आप एग्जांपल पे ले सकते हैं एसेंचर। अब अगर कोई एसेंचर कंपनी है तो आपके जो, मैं बात करूँगा सिर्फ गुड़गांव की, तो वहाँ पर नियरली कम से कम 2000 वर्कर्स काम करते हैं। अब इन 2000 वर्कर्स को आप सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर ले सकते हैं, 2000 वर्कर्स। अब अगर 2000 वर्कर हैं तो उनको मैनेज करने के लिए हमें कहीं ना कहीं मैनेजर की रिक्वायरमेंट होगी। अब हमारे पास अगर वर्कर्स कम हो रहे हैं और हमारे पास काम बढ़ रहा है तो हमारे पास वहाँ पर रिक्रूट करने के लिए एक पर्सन की रिक्वायरमेंट होगी जिसे कि हम एचआर कहते हैं। ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा होगी तो हमें यहाँ पर अकाउंटेंट की नीड होगी। अब अगर हमारे कह सकते हैं जो एम्प्लॉयज़ आए हैं उनको ट्रेन करना है या उनको सिखाना है, उनको मैनेज करना है, वो किस तरह काम कर रहे हैं काम नहीं कर रहे, तो वहाँ पर आपको सुपरवाइज़र की भी रिक्वायरमेंट होगी। अब हम देखेंगे कि हमारा जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस है वो किस लेवल पर काम कर रहा है, उसको हमें एक अलग लेवल पर लेके आना है। मतलब हमें उसके लिए फाइनेंस कहाँ से कलेक्ट करना है, हमें पैसे की रिक्वायरमेंट है तो पैसे के लिए हम कहाँ जाएँ, कहाँ से पैसा लें, हम अपने शेयर्स को इशू करें, डिबेंचर्स इशू करें, बैंक से लोन लें, मतलब हमारा फाइनेंस ऑफिसर की भी नीड हो सकती है हमें। मतलब जब कोई एक एमएनसी होती है उसके अंदर बहुत सारी पोस्ट होती हैं और नॉर्मली एमएनसी का मतलब क्या होता है, वो क्या करती हैं, वो करती हैं आपका बिजनेस। और अगर बिजनेस की बात करें, एक एम कॉम स्टूडेंट बिजनेस को कहीं ज़्यादा अच्छे वे में समझ पाएगा कंपैरिजन टू आपके एम ए और एम एस सी के स्टूडेंट से, क्योंकि एम कॉम का मतलब ही होता है मास्टर्स ऑफ कॉमर्स। मतलब आपको ट्रेड के बारे में, आपको कॉमर्स के बारे में एग्जैक्ट हर तरह की नॉलेज आपके पास होती है, आपके थ्योरेटिकल नॉलेज आपके पास अच्छी खासी होती है। और कई बार होता है कि आप इंटर्नशिप कर लेते हैं तो आपके पास एक प्रैक्टिकल नॉलेज भी आ जाती है कि किस तरह बिजनेस वर्क करता है, किस तरह आप फाइनेंस को कलेक्ट करोगे, किस तरह आप मैनेजमेंट करोगे अपना, किस तरह आप रिक्वायर, रिक्रूटमेंट करते हो एम्प्लॉयज़ की, किस तरह उन्हें आप ट्रेनिंग करोगे, किस तरह आपको सुपरविजन करना है, आपके पास कौन कौन से साइंटिफिक प्रिंसिपल्स हैं जिनका यूज़ कर कर आप अपनी एफिशिएंसी को इंप्रूव कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर।
तो हर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप कह सकते हैं अगर आपने एम कॉम कर रखी है तो वहाँ पर आप ईजिली एडजस्ट हो सकते हैं, आप ईजिली जॉब को गेन कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस होते हैं आपके पास जब आप बात करते हैं कि आपके करियर ऑप्शन। तो सबसे पहला करियर ऑप्शन क्या होता है आपके पास? यस, तो सबसे पहला ऑप्शन क्या होता है आपके पास? एज अ टीचर। अब टीचर कैसे हो सकते हैं? या तो आप कॉलेज टीचर बन जाइए, लाइक कि आप जब प्रोफेसर कहलाते हैं, या फिर आप स्कूल टीचर बन जाइए जिससे कि आप लेक्चरार या पीआरटी टीचर हो जाते हैं। इसके बाद या तो आप अपना सेल्फ बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, और वैसे भी अगर आज के टाइम हम करंट सिनेरियो की बात करें तो हर कोई किसी की थिंकिंग होती है कि बेशक हम थोड़ा लेट काम करें लेकिन हम अपना खुद का स्टार्टअप करें, खुद का काम करें, खुद की बिजनेस यूनिट को स्टैंड करें। तो वो भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन होता है क्योंकि आपके पास कंप्लीट नॉलेज होती है regarding to trade, regarding to business, export, import, balance trade, या आपका किस तरह कह सकते हैं इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं, क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट, पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, आपके रूल्स रेगुलेशंस, इन सब की। इसके बाद आप अकाउंटेंट की तरह जॉब कर सकते हैं क्योंकि आपको जितने भी अकाउंट्स होते हैं उनकी नॉलेज होती है, चाहे आप बात करें लेजर की, जनरल की, ट्रायल बैलेंस की, बैलेंस शीट की, मतलब हर तरह के अकाउंटेंट की नॉलेज होती है, आपको अकाउंट की नॉलेज होती है, किस तरह प्रिपेयर करना है, तो वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। और लास्ट आपका एम एन सीज़ के अंदर आप देख सकते हैं। एम एन सीज़ के अंदर बहुत सारी वैकेंसीज होती हैं, लाइक एच आर की, अकाउंटेंट की, सुपरवाइजर की, मैनेजर की, junior manager, executives, N numbers of vacancies होती हैं एम एन सीज़ के अंदर। और नॉर्मली प्रीफर किसको करते हैं वो? या तो एम बी ए स्टूडेंट को प्रीफर करते हैं वो, या फिर एम कॉम स्टूडेंट को प्रेफर करते हैं, क्योंकि इन दोनों के पास बिजनेस के रिगार्डिंग नॉलेज पहले से अवेलेबल होती है। तो एम, एम एन सीज़ को इनके ऊपर ज़्यादा एफर्ट लगाने की नीड नहीं होती, कम एफर्ट में ये एम्प्लॉयज़ उस काम को ईजिली समझ पाते हैं। सो आई होप आपको सारे करियर ऑप्शंस क्लियर हो गए होंगे कि अगर आपने अभी एम कॉम करी है तो आप किस ऑप्शन में जा सकते हैं। तो ऐसी ही और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिसके थ्रू कि जो भी एम कॉम होल्डर्स हैं उनको पता लग सके कि उनके पास कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है रिगार्डिंग their careers.